हेलो दोस्तों, आपके अपने YouTube channel U P S C nut में स्वागत है। मैं तरुण गुप्ता आज बात करने वाला हूं हाईलाइट न्यूज के माध्यम से राजनाथ सिंह, सी एम योगी के साथ साथ नौ अन्य नेताओं की भी सुरक्षा से NSG Commando को हटा दिया जाएगा। अब अगर इन लोगों की सुरक्षा से NSG Commando को हटा दिया जाएगा तो फिर इनकी सुरक्षा करेगा कौन? ये जो पूरी खबर है इस पर हम कोई डिटेल से बात करने वाले हैं, तो जल्दी से आप लोग चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करके, हमारा ऐप आ चुका है नट लर्निंग ऐप, उसको आप लोग डाउनलोड को कर लीजिएगा। आज की खबर है कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, सी एम योगी के साथ साथ नौ अन्य नेताओं की भी यहाँ पर एनएसजी जो कमांडो सुरक्षा करती है, सिक्योरिटी करती है, उन सभी को भी यहाँ पर हटा दिया जाएगा। लेकिन इनको हटाने के बाद किसी और को यहाँ पर उनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी दे दी जाएगी, लेकिन किसको? तो चर्चा में है कि देश में आतंकी हमलों की जो समय धमकियां मिल रही हैं, उसके बीच में ही केंद्र सरकार ने वीआईपी सुरक्षा से आतंकवाद विरोधी कमांडो बल एनएसजी पूरी तरह हटाने के आदेश को जारी कर दिया है। केंद्र सरकार ने उस समय ये हटाने का आदेश जारी किया है जब आतंकवादी हमले की कई सारी धमकियां मिल रही हैं। साथ में यह भी कहा गया है कि अत्यधिक खतरे वाले नो वीआईपी की सुरक्षा की कमान अगले महीने से केंद्रीय सुरक्षा बल सीआरपीएफ संभालेगा। मतलब कि एनएसजी से अब उसको सीआरपीएफ वालों, केंद्रीय सुरक्षा बल को ये अगले महीने से सुरक्षा की जिम्मेदारी दे दी जाएगी। साथ में केंद्रीय गृह मंत्रालय ने हाल ही में संसद की सुरक्षा की जिम्मेदारी से जो हटाई गई विशेष रूप से प्रशिक्षित जवान थे उनकी बटालियन को सीआरपीएफ की वीआईपी सुरक्षा विंग से संबद्ध करने का भी फैसला किया हुआ है। उन्होंने कहा है कि जो ट्रेनर्स हैं और जो ट्रेनिंग कर चुके जवान हैं उनको सीआरपीएफ की वीआईपी सुरक्षा विंग से उनको हम ज्वाइंट करेंगे। सूत्रों से मुताबिक यह भी कहना है कि जेड प्लस श्रेणी की वीआईपी सुरक्षा वाले जो नो वीआईपी की सुरक्षा थी अब तक राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड जिसको एनएसजी की ब्लैक कैट कमांडो कर रहे थे। कौन कर रहे थे? Black cat command. N S G में भी बहुत सारे आ, एक जोन है, अलग अलग जोन में व्यक्ति की अलग अलग सुरक्षा करते हैं और उसी तरीके को कहना है कि जेड प्लस जो वीआईपी सुरक्षा होती है वो राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड एनएसजी के ब्लैक कैट कमांडो करते हैं। ब्लैक जो कैट कमांडो होते हैं वो इतने तीरंदाज होते हैं कि एक सेकंड पलक झपकाने में ही मतलब कि कह सकते हो कि खत्म कर देते हैं सामने वाले को। तो इनकी सुरक्षा बहुत मजबूत होती है। इनकी सुरक्षा अब सीआरपीएफ के हाथ में। अब किनकी सुरक्षा सीआरपीएफ के हाथ में, इन लोगों की हम बात करेंगे जो नौ वीआईपी में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath हैं, बसपा सुप्रीमो मायावती हैं, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह हैं, भाजपा के वरिष्ठ नेता लालकृष्ण आडवाणी हैं, जहाज रानी मंत्री सर्बानंद सोनोवाल हैं, छत्तीसगढ़ के पूर्व सीएम रमन सिंह हैं, जम्मू कश्मीर के पूर्व सीएम गुलाम नबी आजाद हैं, नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता फारूक अब्दुल्ला हैं और आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू।
ये जो नौ वी आई पी लोग हैं, अब इन नौ वी आई पी लोगों की जो जिम्मेदारी है वो एन एस जी से सी आर पी एफ के हाथों में चली जाएगी। तो अब इनकी सुरक्षा सी आर पी एफ संभालेगी। अब इन लोगों की अगर सी आर पी एफ सुरक्षा संभालेगी तो कितना अच्छा रहेगा, क्या बुरा रहेगा, अब ये तो आने वाले समय में ही पता चलेगा। लेकिन अगर हम बात करें दोनों सुरक्षा बलों के बीच ड्यूटी का हस्तांतरण कैसे हो रहा है, तो सी आर पी एफ के पास वी आई पी सुरक्षा के लिए छह बटालियन है। कितनी है? छह बटालियन है। किसके पास? सी आर पी एफ के पास। इनमें से अब सातवीं जो बटालियन को शामिल करने के लिए कहा गया है, मतलब कि छह बटालियन ऑलरेडी है, लेकिन एक बटालियन और शामिल करके सात बटालियन टोटल कर दी जाएंगी। नई बटालियन कुछ महीने पहले तक संसद की सुरक्षा करती थी। जो सातवीं बटालियन जो बनी है वो अभी संसद की सुरक्षा करती थी, मतलब कि उसको भी आप हल्के में मत लो, एन एस जी के बराबर ही, ब्लैक कमांडो के बराबर ही सी आर पी एफ भी जवान होते हैं और वो भी अपनी सुरक्षा, भारत का हर जवान किसी की भी सुरक्षा करता है, वो देश की सुरक्षा हो, व्यक्ति की सुरक्षा हो, पूर्ण समर्पित भाव से करता है। सबसे बड़ी बात यही है। तो ये जो एन एस जी अब ये सिक्योरिटी पर्पस सिक्योरिटी करते थे, अब ये सी आर पी एफ के दायरे में आ जाएगा। साथ में छह बटालियन में थी और एक बटालियन जो नई बनी थी वो संसद की सुरक्षा करती थी, अब यही सुरक्षा नई वाली बटालियन इन नौ लोगों की, वी आई पी लोगों की सुरक्षा करेगी। प्रोटोकॉल को भी मिलेगा लाभ। अब ये प्रोटोकॉल क्या होता है और इसका लाभ कैसे मिलेगा समझते हैं। पिछले साल सुरक्षा की चूक के बाद संसद की जो सुरक्षा है वो सी आर पी एफ से सी I S F को सौंपी गई थी। ध्यान रखिएगा, सी आर पी एफ पे थी पहले, लेकिन जब संसद की सुरक्षा में चूक हुई थी, आपको पता होगा, तब ये जो सुरक्षा है वो सी I S F को सौंप दी गई थी, सी I S F को दे दी गई थी। अब ये जो सी I S F को दी गई थी, तो इसी के मद्देनजर जो नौ वी आई पी लोग हैं, इनमें से दो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री आदित्यनाथ को सी आर पी एफ के उन्नत सुरक्षा संपर्क ए एस एल प्रोटोकॉल का भी यहां पर लाभ मिलेगा। क्योंकि आपको पता होगा कि रक्षा मंत्री भारत के राजनाथ सिंह हो और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath हो, इनकी सुरक्षा इस समय बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि इतने बड़े क्षेत्रफल के मुख्यमंत्री होना ये भी अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाता है और भारत के रक्षा मंत्री की सुरक्षा होना भी तो इंपॉर्टेंट। हालांकि नौ के नौ जो वी आई पी हैं, इन सभी की सुरक्षा अब सी आर पी एफ करेगी और ये बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। इसमें राहुल और प्रियंका भी शामिल हैं। अच्छा, ये आपको आ, मैं अभी बताना भूल गया कि इसमें राहुल गांधी और प्रियंका गांधी भी शामिल हैं। जो ए एस एल है उसमें अब वी आई पी के दौर वाले स्थान की पहले से ही टोही ली जाती है। ध्यान रखिए, जो ए एस एल में वी आई पी के दौरे वाले जो स्थान होते हैं उसके पहले से ही टोहली ली जाती है, तब उसके बाद वहां की क्या होती है, रैली होती है, तब उसके बाद वहां पे मंत्री लोग जाते हैं, तो पहले से ही वहां की पूर्ण जानकारी ले ली जाती है। सी आर पी एफ पांच वी आई पी के लिए ऐसा प्रोटोकॉल अपनाती है, ध्यान रखिएगा, जो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होता है। इसमें गृह मंत्री अमित शाह, पूर्व पी एम मनमोहन सिंह, गांधी परिवार के तीन नेता सोनिया, राहुल और प्रियंका इसमें शामिल हैं। तो पांच वी आई पी के लिए ऐसा प्रोटोकॉल अपनाएगी सी आर पी एफ जो बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होंगे। और पांचों की बात करें तो पूर्व गृह मंत्री पूर्व सॉरी गृह मंत्री अमित शाह, पूर्व सी एम मनमोहन सिंह, गांधी परिवार के सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी इसमें शामिल है। तो ये पांचों लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रोटोकॉल अपनाया जाएगा। जब भी ये कहीं जाएंगे ए एस एल के माध्यम से वी आई पी दौरे, वहां की पूरी जानकारी ली जाएगी, टोह ली जाएगी। तो अब मूल काम पर ध्यान देगा एन एस जी। अब एन एस जी का काम है क्या जो वहां से हटाकर अब मूल काम में डाला जा रहा है। अब समझते हैं, थोड़ा सा पॉइंट की बात है जो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। जल्दी से आप लोग चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हटाया क्यों जा रहा है? देखो मैंने अभी आपसे कहा है कि एन एस जी को हटाकर अब यहाँ पर सी आर पी एफ को डाला जा रहा है और वहां पर भी नौ लोगों की अब जो सुरक्षा होगी वो सी आर पी एफ करेगी। लेकिन ऐसा क्यों? क्योंकि एन एस जी का जो काम है वो दूसरा है। क्या काम है? केंद्र सरकार का मानना है कि एन एस जी को आतंकवाद रोधी और अपहरण रोधी अभियानों के लिए विशिष्ट कार्यों को संभालने के लिए अपने मूल काम पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। और अगर इनको किसी की सुरक्षा के लिए तैनात कर दिया जाता है तो अपने मूल काम से वो भटक जाते हैं और किसी और काम में वो लग जाते हैं। सीधी सी बात है। तो जो वर्तमान में एन एस जी का प्रॉपर काम है आतंकवाद रोधी को अभियानों को संभालना, वो अब प्रॉपर वो काम अपने देख पाएंगे। साथ में उच्च जोखिम वाले वी आई पी की सुरक्षा का कार्य सीमित और विशेषज्ञ क्षमताओं पर बोझ को भी साबित हो रहा था। होता क्या है, जैसे मान लो वी आई पी सुरक्षा है लेकिन हाई लेवल की वी आई पी देनी चाहिए, जैसे कि भारत के प्रधानमंत्री को, जैसे कि राष्ट्रपति को, तो इन लोगों को जो वी आई पी की सुरक्षा दी जाती है वो एन एस जी संभाले, उसमें भी ब्लैक कैट है ना। लेकिन अब सभी लोगों के लिए अगर एन एस जी को तैनात कर दोगे तो जो आतंकवादी रोधी का जो काम है वो फिर एन एस जी नहीं संभाल पाता है, और एन एस जी पर बहुत खर्च होता है, बहुत खर्च होता है, अनलिमिटेड खर्च होता है। तो इसीलिए उनकी जगह पर सी आर पी एफ को प्रशिक्षण देकर उनको ट्रेनिंग के लिए, सॉरी उनको सुरक्षा के लिए रखा जाएगा। और जो वी आई पी सुरक्षा कर्तव्य है उनको एन एस जी से हटाने के बाद अब लगभग चार सौ पचास ब्लैक कैट कमांडो मुक्त किए जाने की भी उम्मीद है। अब सोचिएगा कि केवल नौ लोगों की सुरक्षा से चार सौ पचास जो एन एस जी कमांडो हैं वो फ्री हो जाएंगे। अब चार सौ पचास जो N S G black cat commando होंगे वो फ्री हो जाएंगे तो वो अपने मूल काम पर ध्यान केंद्रित कर पाएंगे। तो इसीलिए उनको यहां से हटाकर अब मूल काम में डाला जा रहा है। लिहाजा नवंबर तक वी आई पी सुरक्षा से एन एस जी को हटाने का काम ब्लैक कैट कमांडो इस ड्यूटी को दो दशक से अधिक समय से तैनात रहने के बाद होगा। तो ये जो ब्लैक कैट कमांडो हैं अब ये बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे, आतंकवादी रोधी जो मूल इनका कार्य है वो निभाएंगे। एक खबर और भी है इसी के संबंधित कि देश पर आतंकवादी हमले की आशंका। अभी सबसे पहले ही मैंने पॉइंट में आपसे कहा था कि देश में आतंकवादी हमले की जो बहुत चर्चा चल रही है, इसका क्या मुद्दा है। तो वी आई पी सुरक्षा कार्यों से एन एस जी को मुक्त करने की योजना दो हज़ार बारह से ही बनी थी, लेकिन दो हज़ार बारह से अभी तक देखा जाए दो हज़ार चौबीस चल रहा है, तो लगभग बारह साल हो चुके हैं, ये अभी तक पूर्ण नहीं हो पाई थी, लेकिन अब वर्तमान में नवंबर तक ये पूर्ण हो जाएगी और ये अपने मूल काम में चले जाएंगे। इस निर्णय पर विचार अब शुरू हुआ है जब एनएसजी कमांडो ने आशंका जताई कि देश के कई ऐसे केंद्र हैं जहां पर एक साथ आतंकवादी हमले हो सकते हैं। मतलब कि एक इलाके में नहीं, कई सारे इलाकों में आतंकवादी हमले हो सकते हैं। तो अब एनएसजी के लिए कमांडो ने ये सब चीजें आशंका जता दी। कमांडो ने यह भी बताया कि अलग अलग दिशाओं में भेजा जाना होगा। अब ये जो फ्री हो जाएंगे ब्लैक कैट कमांडो साढ़े चार सौ तो यही फ्री हो जाएंगे, बाकी और भी हैं, तो इनको अलग अलग दिशाओं में भारत में भेजा जाएगा। नॉर्थ, साउथ, ईस्ट, वेस्ट, मध्य, सभी जगह पे इनको भेजा जाएगा और ये नस्ते नाबूद कर देंगे आतंकवादी हमले को। तो ये जो आतंकवादी हमला है वहां को ये लोग अच्छे से कार्य अपने कर पाएंगे। एक चीज और भी है कि राम मंदिर की सुरक्षा भी अब बढ़ा दी गई है। अब ये राम मंदिर की सुरक्षा क्यों बढ़ाई गई है, इसको समझते हैं। केंद्र ने एनएसजी को पुनर्गठित करने और अयोध्या में राम मंदिर के पास और देश के दक्षिणी हिस्से में स्थित कुछ महत्वपूर्ण संपत्तियों के आसपास की कमांडो की जो स्ट्राइक टीमें होती हैं उनको भी तैनात करने का फैसला लिया हुआ है। तो ऐसा नहीं है सिर्फ अयोध्या में ही, अयोध्या के अलावा कुछ और साउथ इंडिया में भी कुछ ऐसी संपत्तियां हैं भारत की जो वहां पर कमांडो की स्ट्राइक टीमों को तैनात किया गया। ऐसा लगता है कि वहां पर आतंकवादी हमले हो सकते हैं, तो वहां पर भी उनको सुरक्षा के मद्देनजर तैनात किया गया है। तो एक नाम ये भी है कि अयोध्या के राम मंदिर पे भी हो सकता है कुछ ना कुछ घटित हो, तो उसके पहले ही कमांडो को यहाँ पर तैनात किया गया, एनएसजी कमांडो को। सीमा सुरक्षा बल, अब हम कुछ सुरक्षा बल की बात करते हैं जो इंपॉर्टेंट है। पहला है सीमा सुरक्षा बल। इसकी स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में हुई थी और इसको हम बी एस एफ कहते हैं। क्या कहते हैं? बी एस एफ कहते हैं, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ हुई थी। इसका प्रमुख कार्य है कि शत्रु सेना की घुसपैठ जो होती है उस सीमा को उल्लंघन से अपने देश की सीमा की सुरक्षा करना और उसको सुरक्षित रखना। और इसका मुख्यालय कहां पर है? नई दिल्ली में है। दूसरा है असम राइफल। असम राइफल कहां पर रहती है? तो पूर्वोत्तर भारत में ये तैनात रहती है। म्यांमार सीमा और भारत चीन की सीमा पर असम राइफल्स की तैनाती की जाती है। तो नॉर्थ इंडिया के जो आपको पता होगा, सिक्किम, असम, नागालैंड, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा, नागालैंड, है ना, इन जगहों पर म्यांमार सीमा और भारत चीन सीमा पर असम राइफल्स की तैनाती की जाती है। और देश की इस प्राचीनतम अर्धसैनिक बल की जो स्थापना है अठारह सौ पैंतीस में कछार लेवी के नाम से की गई थी। किस नाम से? कछार लेवी के नाम से। और यह केंद्रीय सशस्त्र बल जिसकी छियालीस बटालियन है और इसका मुख्यालय शिलोंग में है। इस बल को प्यार से पूर्वोत्तर का पहरी और पर्वतीय लोगों का मित्र भी कहा जाता है। ये इंपोर्टेंट है, कभी कभी एग्जाम में आता है कि किस सुरक्षा बल को पूर्वोत्तर का पहरी या पर्वतीय लोगों का मित्र कहा जाता है, असम राइफल्स को कहा जाता है।
नेक्स्ट आता है राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड, जिसकी हम बात कर रहे थे पूरी कहानी एन एस जी, और ये भारत में बहुत महत्वपूर्ण है। एन एस जी देश में आतंकवादी की चुनौतियों का सामना करने के लिए उन्नीस सौ चौरासी से ही राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड्स की स्थापना की गई थी। एन एस जी यू के के एस एस और जर्मनी के जी A S G nine commando बलों के पैटर्न पर आधारित है। इसके दो समूह होते हैं, स्पेशल एक्शन ग्रुप जिसको हम एस ए जी कहते हैं और दूसरा होता है एस आर जी कहते हैं। स्पेशल एक्शन ग्रुप की बात करें तो सैन्य कर्मचारी होते हैं और स्पेशल ग्रुप की अगर हम बात करें तो ये राज्य पुलिस बलों के कर्मचारी होते हैं। एन एस जी कमांडो को आमतौर पर ब्लैक बेल्ट कमांडो के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से? ब्लैक बेल्ट कमांडो के नाम से। और इनकी जो ट्रेनिंग है वो मानेसर हरियाणा में होती है और इनकी ट्रेनिंग बहुत ही कठिनाई भरी होती है। जब एन एस जी कमांडो एक बनता है तो आप समझिएगा उसके शरीर में हर एक चीज बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होती है, हर चीज महत्वपूर्ण होती है। अगर वो चश्मा भी लगाए होता है वो भी महत्वपूर्ण होता है, अगर वो ग्लव्स पहने होता है वो भी महत्वपूर्ण होता है, शूज पहने होता है वो भी महत्वपूर्ण होता है, हर चीज उनकी महत्वपूर्ण होती है। नेक्स्ट आता है सी I S F, जिसको सी I S F की बात करें तो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल, इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में की गई थी और यह बल केंद्रीय सरकार के औद्योगिक जो परिसर होते हैं उनमें काम करने वाले कारीगर और वहां की संपत्तियों की सुरक्षा की महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसका नाम ही है प्रोटेक्शन एंड सिक्योरिटी, संरक्षण और सुरक्षा प्रदान करना। इस बल के अधिकारियों को हकीम पेट हैदराबाद में राष्ट्रीय औद्योगिक सुरक्षा अकादमी में प्रशिक्षण ट्रेनिंग दी जाती है। तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में की गई थी। अब हम बात करेंगे केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल, और ये महत्वपूर्ण है सेंट्रल रिजर्व जो पुलिस फोर्स है जिसको हम सी आर पी एफ कह रहे हैं, और इसी को अब ये सारी जिम्मेदारी वी आई पी लोगों की दी जाएगी। इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनतालीस में की गई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। इसे पहले क्राउन रिप्रेजेंटेटिव पुलिस कहा जाता था, लेकिन अट्ठाईस दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को देश के आजाद के बाद इसे सी आर पी एफ कहा जाने लगा। राजस्थान के माउंट आबू एकेडमी में इनकी ट्रेनिंग होती है और इसी यहां पर कल का अधिकारियों की ट्रेनिंग दी जाती है, ध्यान रखिएगा। नोट एक है कि तुरंत कार्यबल रैपिड एक्शन फोर्स सी आर पी एफ का भाग है। क्या है? रैपिड, तुरंत, मतलब कि बहुत ही फास्ट ये एक्शन फोर्स देते हैं, बहुत ही फास्ट ये एक्शन करते हैं, तो इसीलिए इसको रैपिड एक्शन फोर्स या तुरंत कार्यबल का भी भाग सी आर पी एफ को माना जाता है। और इसकी स्थापना दंगों जैसे स्थितियों से निपटने के लिए उन्नीस सौ बानवे में की गई थी। मतलब इसकी स्थापना तो उन्नीस सौ उनतालीस में की गई थी, लेकिन दंगों से निपटने के लिए इसका पुनर्गठन करके उन्नीस सौ बानवे में भी इसका भाग बना दिया गया था। तो अब इनको वी आई पी लोगों की सुरक्षा की जिम्मेदारी दी जाएगी, ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट आता है कि सशस्त्र सीमा बल, जिसको एस एस बी कहते हैं, और आपको पता होगा कि इसकी भी एक अच्छी खासी ट्रेनिंग होती है और सेवा सुरक्षा बंधुत्व इनका नारा है। पंद्रह दिसंबर दो हज़ार तीन से पहले इसका नाम स्पेशल सर्विस ब्यूरो हुआ करता था। इसका गठन उन्नीस सौ तिरसठ में हुआ था और इसका जो मुख्य उद्देश्य है उन्नीस सौ बासठ भारत जो चीन का युद्ध हुआ था उसके सीमावर्ती क्षेत्रों के लोगों में विश्वास पैदा करना और देशभक्ति की भावना का विकास करना इसका प्रमुख उद्देश्य रहता है। नेक्स्ट आता है भारत तिब्बत सीमा पुलिस I T B P, क्या कहते हैं I T B P इसका शॉर्ट में नाम है। और भारत तिब्बत सीमा पुलिस गठन चीन आक्रमण के बाद अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में किया गया था। वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर में इसके कार्य क्षेत्र में पुनः व्याख्या की गई और इसके तहत इन पर सीमा पार से जो घुसपैठ होती है उसको और अपराध को रोकने के लिए उत्तरदायित्व सौंप दिया गया था। भारत तिब्बत सीमा पुलिस का जो मुख्यालय है नई दिल्ली में, अक्सर आप देखोगे जो हेडक्वार्टर है वो नई दिल्ली में ही है और इसका जो अध्यक्ष महानिदेशक होता है। I T B P का आदर्श वाक्य है शौर्य, दृढ़ता और क्रमनिष्ठ। ये आदर्श वाक्य एग्जाम में आ जाता है, पूछा जाता है पी टी वगैरह में कि I T B P का आदर्श वाक्य क्या है, शौर्य, दृढ़ता और क्रमनिष्ठ इसका आदर्श वाक्य है। यह चार विशेष बटालियनों सहित भारत तिब्बत सीमा पुलिस की उनतीस बटालियन शामिल है। तो भारत में I T B P की उनतीस बटालियनें अभी तक बनी हुई हैं। कुछ नॉर्मल सी बात करें तो नेशनल कैडेट कोर जिसको हम एन सी सी कहते हैं, प्रादेशिक सेना और रक्षा गृह रक्षा वाहिनी भी, ये भी भारत में एक जवानों तैनात करती है, ये भी भारत में पाई जाती है। तो आज यहाँ पर मैंने पूरी डिटेल से आपको हर एक चीज बताई है। उम्मीद है सारी चीजें आपको पसंद आएंगी। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करके आप लोगों ने ऐप डाउनलोड कर लिया होगा। इसी तरीके की वीडियो पाने के लिए बेल आइकन प्रेस जरूर कर लेना। हमारी इसी तरीके की बहुत सारी वीडियोस आती रहती है, लगातार आती है। डिस्क्रिप्शन में लिंक भी आप जाके देख सकते हो। आज ही समाप्त करते हैं। वीडियो पे बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद।